kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल आज सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को दीपावली गिफ्ट दे सकते हैं। उनके महंगाई भत्ते में चार फीसदी की बढ़ोतरी को मंजूरी मिल सकती है। आपको बता दें कि modisarkar केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन धारकों के महंगाई भत्ते को मौजूदा बयालीस फीसदी से बढ़ाकर छियालीस फीसदी कर सकती है। रेलवे भी अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में वृद्धि कर सकता है और इस साल मार्च में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सैंतालीस दशमलव पाँच आठ लाख सरकारी कर्मचारियों और उनहत्तर दशमलव सात छह लाख पेंशन कर्मचारियों को लाभ पहुंचाने के लिए महंगाई भत्ता और महंगाई राहत को चार फीसदी बढ़ाकर बयालीस फीसदी कर दी थी। ये बढ़ोतरी एक जनवरी दो हज़ार तेईस से प्रभावित हुई थी। तब केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने सरकार के फैसले के बारे में बताते हुए कहा था कि इससे राजस्व पर प्रतिवर्ष बारह हजार आठ सौ पंद्रह दशमलव छह जीरो करोड़ रुपए के अतिरिक्त भार पड़ेगा। महंगाई भत्ता सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारियों को प्रदान किए जाने वाला जीवन यापन समायोजन भत्ता है, जबकि महंगाई राहत भी डीए के ही समान होता है, जो केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों को लाभ पहुंचाता है। महंगाई भत्ता औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर निर्धारित किया जाता है। यह आंकड़ा श्रम ब्यूरो द्वारा मासिक रूप से जारी किया जाता है। महंगाई के प्रभावों का मुकाबला करने के लिए सरकार हर छह महीने में डीएडीआर दर से दर में संशोधन करती है, जिनका न्यूनतम मूल वेतन अठारह हजार रुपये है। उनके लिए मौजूदा बयालीस प्रतिशत डीए सात हजार पाँच सौ साठ रुपये की मासिक वेतन वृद्धि प्रदान करना है। अगर डीए चार फीसदी बढ़ाकर छियालीस फीसदी कर दी जाती है तो मासिक बढ़ोतरी आठ हजार दो सौ अस्सी रुपये हो जाएगी, यानी कि अठारह हजार बेसिक पे वाले केंद्रीय कर्मचारी सात सौ बीस रुपये महीने और आठ हजार छह सौ चालीस रुपये वार्षिक वेतन वृद्धि की उम्मीद कर सकते हैं। इस बीच छप्पन हजार नौ सौ रुपये के अधिकतम बेसिक पे वाले कर्मचारियों को वर्तमान में बयालीस प्रतिशत डीए का लाभ मिलता है, जो उनकी मासिक कमाई में तेईस हजार आठ सौ अंठानवे रुपये जोड़ता है। डीए में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी के बाद ये मासिक वृद्धि छब्बीस हजार एक सौ चौहत्तर रुपये तक बढ़ने का अनुमान है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।